दोस्तों, पुराने समय के लोग आसानी से 100 साल तक जी लेते थे, 80-90 की एज तक दौड़ भाग कर लिया करते थे, काम किया करते थे। और आजकल शायद ही कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो 70 या फिर 80 साल तक जी पाता हो। बहुत सारे लोग तो 35-40 के उम्र में ही हार्ट अटैक की वजह से मारे जाते हैं। 30-40 एज तक आते आते हाथ पैर की हड्डियां कमजोर हो जाती हैं, घुटने और कमर में दर्द करने लगता है। कोलेस्ट्रॉल, शुगर, हाई बीपी, मोटापा, पथरी जैसी तमाम तरह की बीमारियों का शिकार हो जाते हैं। आज के समय में इतनी बीमारियां क्यों बढ़ रही है, क्या आपको इसके पीछे की वजह के बारे में पता है? इसका सबसे बड़ा वजह है खाने का गलत तरीका, हमारा लाइफस्टाइल। जी हाँ, प्राचीन समय में लोग आयुर्वेद में बताए गए नियम के अनुसार खाना खाया करते थे। जितना शरीर की जरूरत हो उतना ही खाते थे। योगाभ्यास को अपने जीवन का एक जरूरी अंग मानते थे, जिस वजह से वो हमेशा हेल्दी और एक लंबी आयु जीते थे। लेकिन मौजूद समय में लोग आयुर्वेद में बताए गए नियमों का पालन न के बराबर करते हैं। आज के समय में लोग कुछ भी खा लिया करते हैं, ये भी नहीं सोचते कि क्या यह चीज हमारे खाने के लिए बनी है, इसको खाएंगे तो हमारे शरीर में क्या इफेक्ट पड़ेगा। एक बात मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, एक्चुअल में हमारा शरीर वेजिटेरियन खाने के लिए बना है। हम इंसानों के लिए भगवान ने ऐसी चीजें बनाई हैं खाने के लिए जो अगर इंसान जितना भी खाए शरीर को कोई नुकसान नहीं होगा, और उसमें से एक है अंजीर। अंजीर आपको आसानी से बाजार में मिल जाएगी। अंजीर शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है, क्योंकि अंजीर के अंदर copper, sulphur, omega three fatty acid, fibre, calcium और आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। अंजीर दोस्तों मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल टैबलेट की तरह काम करती है। अंजीर का सेवन अगर आप रोज सुबह खाली पेट करेंगे ना, तो आपके शरीर में कभी भी न्यूट्रिशन की कमी नहीं होगी। हमारे शरीर को सारे पोषक तत्व मिलेंगे जो हमारे शरीर के लिए आवश्यक हैं। इससे हमारे शरीर में मौजूद कई सारी बीमारियां अपने आप जड़ से खत्म हो जाएंगे। अंजीर का फल एक बहुत ही जबरदस्त आयरन सप्लीमेंट है दोस्तों। आयरन की जरूरत ब्लड सेल्स में ऑक्सीजन डिलीवर करने के लिए होती है। कम आयरन से थकान हो सकती है, कमजोरी हो सकती है, इम्यून सिस्टम कमजोर हो सकता है, जिससे इन्फेक्शन होने का खतरा बढ़ सकता है। अंजीर खाने से दोस्तों आपको पर्याप्त मात्रा में आयरन मिल जाता है। इसके अलावा अंजीर के बहुत से फायदे हैं। आज इस वीडियो में आपको मुख्य मुख्य फायदों के बारे में बताऊंगा, तो वीडियो को ध्यान से अंत तक देखिएगा। और साथ में हम ये भी जानेंगे कि अंजीर को खाना कैसे है। दोस्तों, आजकल काफी सारे लोग हाई ब्लड प्रेशर की बीमारी से परेशान हैं। खराब लाइफस्टाइल की वजह से हर दूसरे तीसरे इंसान को हाई ब्लड प्रेशर की समस्या होती है। हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर हमें दवाइयां देते हैं और ये हमें बिल्कुल भी नहीं पता होता कि जो दवाई या फिर टैबलेट का इस्तेमाल कर रहे हैं वो सही है या फिर गलत। हम डॉक्टर के कहे अनुसार उन दवाइयों का इस्तेमाल करते रहते हैं और दवाइयों के अधिक सेवन की वजह से हमारा शरीर और भी बीमारियों से ग्रस्त होने लगता है।
जबकि हम अंजीर का सेवन करके घर बैठे ही इसे ठीक कर सकते हैं। हाई ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए क्या करना होता है? शरीर में सोडियम को कम करना होता है और पोटेशियम को बढ़ाना होता है, और यही अंजीर काम करता है। अंजीर शरीर से सोडियम को कम करता है और पोटेशियम को बढ़ा देता है, जिससे हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल हो जाता है। अगर आपके घर में कोई भी ऐसे सदस्य हैं जिनको हाई बीपी है तो उन्हें अंजीर सुबह सुबह खाली पेट खाने के लिए जरूर कहिएगा। ऐसा करने से बीपी की समस्या हमेशा के लिए जड़ से ठीक हो जाएगी। इसके अलावा अंजीर मांसपेशियों के ऐंठन को भी कम करता है। मसल्स रिलैक्सेशन प्रॉपर्टीज होने के कारण डायरिया और पेट के दर्द में भी इसका सेवन फायदेमंद होता है। अंजीर दोस्तों, जैसे मैंने बताया कि इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करता है। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है उन लोगों को इन्फेक्शन और बीमारियां ज़्यादा होती है। इम्यून सिस्टम की स्ट्रेंथ को अगर बढ़ाया जाए तो इनसे बीमारियां और इन्फेक्शन को दूर किया जा सकता है। अंजीर में न्यूट्रिशन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होते हैं। इसमें अधिक मात्रा में विटामिन और मिनरल्स, फिनोलिक कंपाउंड, एंटीऑक्सीडेंट और फ्लेवोनाइड्स होते हैं। इतने ज़्यादा न्यूट्रिएंट्स होने की वजह से अंजीर इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। अगर आपको रात को सोते वक्त हाथ पैरों में दर्द करता हो, पिंडलियों में दर्द करता हो, तो आप अंजीर खाना शुरू कर दीजिए। या फिर डायरिया की वजह से या फिर पेट में दर्द किसी वजह से भी कर रहा हो, पेट ममोड़ रहा हो, तो अंजीर खाना शुरू कीजिए दोस्तों। इससे आपको बहुत ही ज़बरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। इसके अलावा अंजीर खाने से हीमोग्लोबिन बढ़ता है। ऐसा अंजीर में मौजूद आयरन की वजह से होता है। अंजीर में प्रोटीन भी होता है। प्रोटीन और आयरन दोनों मिलकर शरीर में हीमोग्लोबिन का निर्माण करते हैं। अंजीर में ऐसे बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स और हेल्थ प्रमोटिंग कंपाउंड्स होते हैं जो ब्लड सेल्स के निर्माण करने के लिए जरूरी होते हैं। इसलिए अंजीर शरीर में खून के सभी पैरामीटर्स को इम्प्रूव करने में मदद करता है। इसके अलावा कफ, सर्दी, खांसी, जुकाम, अस्थमा की समस्या में भी अंजीर के सेवन से फायदा मिलेगा दोस्तों। सर्दी के मौसम में या फिर गर्मी के मौसम में भी अगर आपको इस तरह की समस्या होती हो तो आप अंजीर का सेवन अवश्य कीजिए। अंजीर के अगले फायदे की बात की जाए तो ये पाइल्स से मरीजों के लिए यानी बवासीर में बहुत ही अच्छी दवाई की तरह काम करती है। बवासीर की बीमारी की वजह देखा जाए तो शरीर में डाइजेशन की खराबी और कब्ज की वजह से होती है, और यह जो अंजीर है ना, डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। इसके अलावा जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, शरीर में अकड़न, शरीर में कैल्शियम की कमी की प्रॉब्लम को भी अंजीर दूर करता है। अगर आपको ज्वाइंट्स पेन की समस्या है तो इसके लिए अंजीर रामबाण साबित होता है। घुटने के दर्द को ठीक करने के लिए अंजीर को लगातार तीन महीने तक खा लीजिए दोस्तों, आपके घुटनों का दर्द जड़ से खत्म हो जाएगा। अंजीर शरीर में कैल्शियम की कमी को दूर करता है, हड्डियों को मजबूत करता है, ज्वाइंट में ग्रीस सूख चुकी है तो उसको बढ़ाता है। इसके अलावा अंजीर आपके डायबिटीज को क्योर करती है, पथरी की समस्या में आराम दिलाती है, ये मोटापे को दूर करती है। जी हाँ, यही नहीं दोस्तों, अंजीर इंसोमेनिया में भी फायदा करता है। इंसोमेनिया यानी कि नींद ना आना, अनिद्रा की समस्या। अंजीर में ट्रिप्टोफैन होता है जो शरीर में ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ावा देता है, जिससे रात को गहरी और अच्छी नींद आती है।
इसके अलावा अंजीर में एक और पदार्थ होता है जिसका नाम है फेरोलिक एसिड। यह पदार्थ शरीर में बढ़े हुए ग्लूकोज के लेवल को कम करता है और बढ़े हुए ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस का सीधा संबंध हाई ब्लड ग्लूकोज के लेवल के साथ होता है। अंजीर में जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं वो भी हानिकारक फ्री रेडिकल्स को खत्म करते हैं और शरीर में ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस से लड़ते हैं। अंजीर खाने से आपको लंबी आयु मिलेगी दोस्तों, आपका पूरा शरीर हेल्दी रहेगा। यह हमारे शरीर के समस्त अंदरूनी अंगों के लिए फायदेमंद है। अगर आपके शरीर में किसी भी तरह की कमजोरी हो गई हो, अंदरूनी कमजोरी हो या फिर किसी बीमारी की वजह से, बुखार की वजह से शरीर कमजोर हो गया हो, वीर्य नाश करने की वजह से शरीर कमजोर हो गया हो, तो भी आप अंजीर का सेवन कीजिए। अंजीर के सेवन करने का मैं आपको तरीका बताता हूँ, उस तरह से कीजिएगा। हम्म, अगर आपके शरीर में बहुत ज़्यादा कमजोरी हो गया हो तो अंजीर को दूध के साथ लीजिएगा। और अगर आप फिट हैं या फिर शरीर का वजन बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो आप अंजीर को भिगो कर सेवन कीजिएगा। दूध के साथ सेवन करने के लिए क्या करना है, उबले हुए दूध में आपको तीन से चार अंजीर को डाल देना है और रात भर के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। सुबह आपको अंजीर को चबा चबा कर खा लेना है और बचे हुए दूध को पी लेना है। ऐसा आप सुबह नाश्ता करने के आधे घंटे पहले कर सकते हो या फिर नाश्ता करने के बाद भी अंजीर को दूध के साथ सेवन कर सकते हो। इसके अलावा दूध के साथ नहीं लेना चाहते हैं तो आप इसे पानी में भिगो कर लीजिएगा। रात को तीन से चार अंजीर को पानी में भिगो देना है और सुबह अंजीर को चबा चबा कर खा लेना है और बचे हुए पानी को भी पी लेना है। इसके अलावा अगर आपको कफ की समस्या है, छाती में बलगम जमा हुआ है या फिर बहुत पुराना खांसी है तो अंजीर का सेवन आप शहद के साथ कीजिएगा। तो इसके लिए क्या करना होगा, शहद के जार में आप अंजीर को भिगो कर रख दीजिए और सुबह शहद से निकालकर अंजीर को चबा चबा कर खा लीजिए। तीन से चार सूखे हुए अंजीर का सेवन रोजाना खाली पेट किया जा सकता है। इससे आपको बेहद ज़बरदस्त फायदा देखने को मिलेगा। घुटने में दर्द, जोड़ों में दर्द की समस्या है तो आप अंजीर को जरूर कीजिएगा। बात इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद है वीडियो जानकारी अच्छी लगी होगी, फायदेमंद लगी होगी। इस वीडियो को शेयर कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि और भी लोग इस जानकारी का फायदा उठा सके। आपने इस वीडियो को अंत तक देखा इसलिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।